प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी आज नेपाल दौरे पर जा रहे है प्येम बुद्ध की जनमत सली जाएंगे और नेपाल के साथ वीपक्षय वारता भी करेंगे प्येम नरिंद्र मूदी का ये दौरा चीन के लिए कड़ा संदेश भी माना जा रहा है इस दौरान प्येम मोदी का विमान नेपाल में चीन की मदद से बनाए गए एरपोर्ट पर नहीं जाएगा प्येम मोदी का विमान डिली से उडान भरने के बाद पहले उत्तर प्रदेश के कुशिनगर एरपोर्ट पर उत्रेगा कुशिनगर से प्येम मोदी माई 17 हेलिकॉप्टर से सीधे बुद्ध की जनमस्थली लुंबिनी जाएंगे प्येम मोदी लुंबिनी पहुचने के बाद वो पहले माया देवी मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे और बहुद्ध सांस्कृति केंद्र का भूमी पूजन भी करेंगे छे घंटे के नेपाल दोरे के दोरान दोनों देशों में द्वी पक्षिय बादचेद भी होगी प्येम मोदी चीन की और से बनाए गए हवाय अड़े को बाइपास करेंगे और सीधे लुम्बिनी के लिए उडान भरेंगे जहां उनके आगमन के लिए युनेस्को की विश्व धरोहर स्थल पर एक हेली पैट का निर्मान किया गया है इस चीन के लिए एक जान भुच कर ठुकराने के रूप में देखा जा रहा है भारत और नेपाल के बीच सांस्कृतिक और शिक्षा के क्षेत्र में कई समझोते हो सकते है साथी जल्विद्युत विकास, साजेदारी और करेक्टिविटी जैसे मुद्धो पर चर्चा होगी प्यम मोदी का ये पाच्वा नेपाल दोरा है दूसरे कारेकाल में पहली बार प्यम मोदी मिशन नेपाल पर जा रहे है प्यम मोदी का ये दोरा दोनों देशों की दोस्ती के लिए काफी एहम माना जा रहा है वही बुद्ध पॉर्णिवा पर प्यम मोदी का ये दोरा चीन की बेचेनी बढ़ाने के लिए काफी है फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार अभियुदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताबदी नगर चौक से मनीश नगर रोड नागपूर